आज मैं बनाने वाली हूँ एकदम गर्मा गर्म राजमा, जो कि बहुत स्पेशल लगता है चावल के साथ खाने में। तो चलिए इस रेसिपी की शुरुआत करते हैं। तो राजमा बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ 250 ग्राम यहाँ राजमा ली, उसको ओवरनाइट फूलने के लिए रख दिए थे। उसके बाद सुबह मैं उसको दो पानी से धो के अच्छे से यहाँ मैं इसको कुकर में रख देती हूँ और साफ एक गिलास पानी डालिए, मतलब इतना कि राजमा इसमें डूब डूब सके। और इसमें नमक ऐड करते हैं एक चम्मच और इसको ढक्कन लगा देते हैं और इसको आठ से दस प्रेशर आने तक इसको गैस पर रख देते हैं, ताकि हमारा ये जो राजमा एकदम अच्छे से पक जाए। बहुत ही जल्दी और आसान रेसिपी है ये बनाने के लिए। तो चलते हैं यहाँ अदरक है, मिर्च है, टमाटर है और ये चार लहसुन है और प्याज था। तो सबको हम यहाँ बारीक पेस्ट करके मिक्सर में पीस लेते हैं अच्छे से। तो अब हम चलते हैं अगला स्टेप पे। तो यहाँ मेरा कढ़ाई गर्म हो चुका था, तो मैं इसमें तेज़पत्ता, साबुत लाल मिर्च और जीरा, तो सबको अच्छे से जब गर्म हो जाए तो उसमें ऐड करते हैं हम ये हमारा प्याज, जो प्याज हम बारीक एकदम स्मूदी सा पेस्ट पीसा हुआ था उसको ऐड कर देते हैं। अब उसको अच्छे से चला लेते हैं। इन सबको अच्छे से चला के इसको कम से कम पाँच मिनट के लिए फ्राई करते हैं। तो गैस का फ्लेम एकदम कम करके इसको पाँच, क्योंकि प्याज में जो कच्चापन होता है बहुत ज़्यादा तीखा होता है, तो इसको पकने में थोड़ा टाइम लगता है। तो हम यहाँ पाँच मिनट के लिए इसको पकने देते हैं। उसके बाद भी ही मैं इसमें कुछ ऐड करूँ। तो ये देखिए प्याज हमारा पहले और अभी में कितना अंतर हो गया ना, एकदम ड्राई हो चुका है यहाँ प्याज हमारा, मतलब अभी पूरा फ्राई नहीं हुआ बट ये एक लेयर इसका सही हो गया, प्याज हमारा पक गया है। तब हम इसमें ऐड करते हैं टमाटर, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का जो पेस्ट हम तीनों चारों को एक में मिला के पेस्ट किए थे, तो अब वो मिला देते हैं। अब इसको भी अच्छे से मिला लेते हैं और जो जार में पानी बचे हुए थे उसमें अच्छे से मसाला को मिला के हिला के और ये सब ले लेते हैं ताकि हमारा मसाला बर्बाद ना हो। अब सबको हम अच्छे से मिला लेते हैं। ये देखिए अब ग्रेवी ऐसी ही होनी चाहिए राजमा के लिए। तो अब हम इसको पाँच मिनट के लिए पकने देते हैं। तो ये देखिए पाँच मिनट के बाद मैं यहाँ मिल रही हूँ आपसे। तो पाँच मिनट के बाद ये देखिए कितना थिकनेस आ गया ना ग्रेवी में। तो यहाँ हमारा लगभग फ्राई हो चुका है। तो अब हम चलते हैं इसमें मसाला ऐड करने। तो आज हम बहुत ही कम मसाला डालेंगे, ज़्यादा तेल राजमा तो ऐसे ही है बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ मैं ऐड कर रही हूँ धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच छोटी चम्मच से भी मैं यहाँ लाल मिर्च पाउडर यूज कर रही हूँ। हम तीनों को अच्छे से मिला देते हैं। मैं बहुत कम मसाला के यूज कर रही हूँ, इतने में बहुत ही इसमें जो एक ख़ास सीक्रेट है, इसमें मैं लास्ट में एक चीज़ जो डालूँगी उससे ही हमारे सब्जी सब्जी का फ्लेवर इतना अच्छा हो जाता है। एकदम सिंपल में ही हमारा सब्जी देखिएगा बहुत अच्छा बनेगा। तो उसके बाद मैं यहाँ ऐड की हूँ नमक। तो नमक यहाँ स्वाद के अनुसार ऐड करना है।
अब सबको अच्छे से मिला देते हैं और इसको पाँच मिनट के लिए ढक देते हैं ताकि जो हमारा मसाला है वो अच्छे से फ्राई हो सके। ये देखिए, इसको फ्राई करते हुए पाँच मिनट हो चुके थे तो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ये गरम मसाला। ये है गरम मसाला। अब गरम मसाला मिला के इसको अच्छे से चला देते हैं। अब यहीं पे मैं मिलाऊँगी इसमें राजमा मसाला। वीडियो स्किप हो गया था तो यहीं पे मैं राजमा मसाला भी इसमें ऐड कर दीजिए और दोनों को मिला के अच्छे से चला के अब इसको ढक देते हैं पाँच मिनट के लिए। तो ये देखिए मैं यहाँ करीब इसको पाँच मिनट के लिए मसाला देखिए एकदम परफेक्टली हमारा पक जाता है पाँच मिनट में। तो इसमें जो लास्ट स्टेप में मैं डालने वाली वो है कस्तूरी मेथी। तो हाँ, ये वही टिप्स है कस्तूरी मेथी से जो हमारे सब्जी का फ्लेवर है ना राजमा का, वो बहुत ही अच्छा आता है। अक्सर देखेंगे ढाबा में, रेस्टोरेंट में तो ये मतलब ये सीक्रेट तरीका है, डाला जाता है कस्तूरी मेथी। उसको हाथ में ऐसे रोस्ट कीजिए और उसको डाल दीजिए ऐसे हाथ से क्रच करके। तो देखिए हम अब हमारा जैसे ही हम कस्तूरी मेथी ऐड करेंगे उसके बाद हम ऐड कर रहे हैं इसमें राजमा। तो राजमा हमारा देखिए कितना अच्छा एकदम परफेक्ट यहाँ मैं कम से कम यहाँ आठ सीटी इसको आठ प्रेशर लगा था। तो ये देखिए एकदम अच्छा सा हो चुका है हमारा राजमा। अब हम यहाँ मिला देते हैं ग्रेवी में, मिला के इसको अच्छे से चला देते हैं। अब इसमें जितनी ज़रूरत हो पानी की, जितना ग्रेवी जैसे रखना हो गाढ़ा या कम, तो उसके अनुसार पानी ऐड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ एक कप पानी यूज कर रही थी। ये देखिए अब इसको पानी ऐड करके एक मिनट के लिए ढक देते हैं ताकि जो जितना भी हमारा मसाला है, ग्रेवी है, वो सब राजमा में एकदम ऑब्जर्व हो जाए। तो अब इसको एक मिनट के बाद देखिए हमारा एकदम फाइनली राजमा बन के एकदम रेडी हो गया। तो लास्ट में हम इसमें धनिया का पत्ता ऐड कर देते हैं, इससे हमारा लुक और भी बढ़ जाता है राजमा का। तो ये देखिए फाइनली हमारी राजमा की सब्जी बन के एकदम रेडी हो चुकी है। तब हम चलिए यहाँ सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ मैं एक छोटे से कढ़ाई में राजमा को निकाल लेती हूँ। ये बहुत ही सुंदर लग रहा है देखने में और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। बहुत ही एकदम टेस्टी सा ये राजमा बन के एकदम रेडी हो गया। तो है ना एकदम सिंपल और आसान ट्रिक। तो ये राजमा चावल के साथ बहुत ही परफेक्ट जाता है खाने में। तो आप राजमा चावल खाइए, बहुत ही अच्छा लगता है। मेरे इस ट्रिक को फॉलो करके आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी बनेगी ये राजमा। आप रोटी के साथ ऐसे तो इसका कॉम्बिनेशन परफेक्ट है चावल के साथ राजमा चावल बहुत अच्छा लगता है। तो आप लोग ज़रूर बनाइए और इसे खाइएगा। तो मैं इसे दिखाती हूँ कि ये देखिए मैं आठ सीटी में ही इतना परफेक्टली हमारा राजमा एकदम गल चुका है, बहुत ही अच्छा है। अब इस पर थोड़ा सा गार्निशिंग कर लीजिए प्याज के साथ, चावल के साथ, रोटी के साथ, किसी भी चीज़ के साथ आप खाइए। सैलेड लेके प्याज ज़रूर खाइए, बहुत ही अच्छा लगता है। तो चलिए वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। Bye friends.